यहाँ पर क्लिक करके मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो सबसे पहले देखने के लिए इस बेल आइकन पर क्लिक करें।
हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपको एक बहुत ही सुंदर और लेटेस्ट नैरो प्लाजो सलवार बनाना बताऊंगी। इस सलवार का आजकल बहुत ही ज़्यादा फैशन चल रहा है। लॉन्ग कुर्ती के साथ में बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत लगती है और इसे बनाना भी बहुत ही आसान है। आप इसको आसानी से बना सकते हैं। तो इस वीडियो को पूरी देखें ताकि आप कोई भी स्टेप मिस ना करें और आप अपनी सलवार को एकदम परफेक्ट बना पाएंगे। तो पहले मैं आपको इसकी कटिंग करना बताऊंगी, उसके बाद मैं इसी वीडियो में आपको इसकी स्टिचिंग करना भी बताऊंगी। तो देखिए, कपड़े को मैं इस तरीके से खोल के रखूंगी, ये देखिए, और यहाँ से कपड़े को मैंने ऐसे मोड़ के रखा है। ये हमारे कपड़े की चौड़ाई है और ये हमारे कपड़े की लंबाई है। तो देखिए, इस कपड़े की चौड़ाई पौना मीटर है, तो इसलिए मैंने सवा दो मीटर कपड़ा लिया है। आपके कपड़े की चौड़ाई एक मीटर है तो आपको दो मीटर कपड़ा लेना है। नॉर्मली हमारे कपड़े की चौड़ाई एक मीटर आती है तो दो मीटर कपड़े में ये आराम से बन जाती है, लेकिन इस कपड़े की चौड़ाई कम है तो इसलिए मैंने सवा दो मीटर कपड़ा लिया है। तो सबसे पहले तो मैं इसमें से बेल्ट की कटिंग करूंगी। तो यहाँ पे मैं इसमें से सत्रह इंच का कपड़ा कट कर रही हूँ। तो देखिए, ये मैंने बेल्ट के लिए कपड़ा कट किया है, क्योंकि हमारे कपड़े की चौड़ाई कम है तो हमको इस तरीके से इसमें से बेल्ट बनानी होगी। यहाँ से मैं ऐसे मोड़ के रखूँगी और अब मैं अपनी जो बेल्ट की लंबाई है वो रखूँगी मैं चौबीस इंच। देखिए, बीस इंच हमारी बेल्ट है तो उसमें हमने चार इंच लूजिंग डाली है, तो यहाँ पर मैं चौबीस इंच पर निशान लगा रही हूँ। और इसके बाद में यहाँ पर भी मैं चौबीस इंच पर ही निशान लगाऊंगी। और अब यहाँ से हम इसकी कटिंग करेंगे और इसके बाद में यहाँ से भी कटिंग कर देंगे। तो देखिए, बेल्ट में रखूँगी यहाँ पर छः इंच की तैयार। तो ये मैंने यहाँ पर लिया है, इसमें ढाई इंच एक्स्ट्रा कपड़ा लिया है जिसको हम नेफा के लिए फोल्ड करेंगे।
ये देखिए यहाँ से नेफा फोल्ड हो जाएगा और ये छः इंच की बेल्ट तैयार रह जाएगी। अब इसको तो हम एक साइड में रख देंगे और अब इस कपड़े को हम देखिए जो ये कपड़ा बचा है इसमें से हम अपनी मोहरी बना लेंगे। तो अब इसको भी हम एक साइड में रख देंगे और अब हम अपनी salwar ki cutting करेंगे। तो कपड़े को हम इस तरीके से बराबर करके बिछा लेंगे। ये देखिए, ये देखिए, तो ये कपड़ा हमारा चार लेयर में हो गया है, आप देख सकते हो। तो हम इस सलवार की जो लंबाई है नॉर्मल सलवार से हम दो इंच इसकी लंबाई एक्स्ट्रा रखेंगे। तो हमारी सलवार की लंबाई है सैंतीस सैंतीस इंच, तो इसमें मैं दो इंच एक्स्ट्रा रखूँगी, तो मैं उनचालीस इंच इसकी लंबाई रखूँगी। तो ये कपड़ा मैंने चार लेयर में फोल्ड करके बिछा लिया है, आप देख सकते हैं ये बंद वाली साइड है। जो पहले तो मैं यहाँ पे आसन का निशान लगाऊंगी खुले वाली साइड से। तो जो हमने यहाँ पर निशान लगाया है उससे नीचे हमने आसन की लंबाई लेनी है। तो आसन की लंबाई मैं यहाँ पर पंद्रह इंच रख रही हूँ क्योंकि आधा इंच सिलाई में चला जाएगा और ऊपर नेफा फोल्ड करने के लिए मैंने रख लिया है। और अब मैं अपनी सलवार की टोटल लेंथ ले रही हूँ। तो जैसे कि मैंने बताया दो इंच मैं इसमें एक्स्ट्रा ले रही हूँ, तो यहाँ पर मैं इसमें उनचालीस इंच पर निशान लगा रही हूँ और आधा इंच नीचे सिलाई के लिए मैंने एक्स्ट्रा लिया है। अब यहाँ पे मैं मोहरी के लिए निशान लगा रही हूँ, ये देखिए छः इंच पर, और इसमें भी मैंने दो ढाई इंच एक्स्ट्रा लिया है। तो यहाँ से मैं इसको ऐसे आसन पे मिला दूँगी, ये देखिए। और अब हम यहाँ से इसकी कटिंग करेंगे। और अब इसमें यहाँ पर हम आसन लगाएंगे। तो इस तरीके से यहाँ से फोल्ड करेंगे और यहाँ से हम इसकी कटिंग करेंगे। यहाँ से थोड़ा सा तिरछा करेंगे। तो देखिए ये दोनों साइड का आसन हो गया है, आप देख सकते हो। और इसके बाद में देखिए जो ये कपड़ा निकला है इसमें से हम मोहरी के लिए कपड़ा कट कर लेंगे।
अब देखिए यहाँ पर हम थोड़ा सा जोंट लगाएंगे इसमें। और ये हमने अपनी दोनों साइड की मोहरी के लिए कपड़ा कट कर लिया है। यहाँ पे हम इसमें जोंट लगा लेंगे। और इसके बाद में देखिए ये मैंने दोनों साइड की मोहरी के लिए बुकरम भी कट कर ली है। अब हम इसकी स्टिचिंग करेंगे। तो देखिए सबसे पहले हम इस तरीके से इसको खोलेंगे, ये देखिए, और अब हम इसमें इस कपड़े को जॉइंट करेंगे। ये देखिए यहाँ से ऐसे मिलाते हुए रखेंगे और इस पे सिलाई लगा लेंगे। इसके बाद में हम इस साइड में भी इसी तरीके से सिलाई लगाएंगे और इस दूसरे वाले कपड़े को हम दूसरी साइड के आसन पे जॉइंट करेंगे। ये देखिए दोनों साइड के आसन को कंप्लीट करने के बाद में हम इसकी बेल्ट को तैयार करेंगे और इसमें प्लेट बनाएंगे। ये इसकी बेल्ट है और नीचे की मोहरी बनाएंगे। तो सबसे पहले हम इसकी नीचे की मोहरी बनाएंगे। तो देखिए जो मैंने मोहरी के लिए बुकरम कट की है उसको मैंने इस तरीके से उल्टी साइड में प्रेस से चिपका लिया है। अब इसके बाद में हम इस कपड़े को लेंगे और नीचे की तरफ इस कपड़े को ऐसे रखते हुए हम इस पे सिलाई लगाएंगे। तो यहाँ पे आपको ध्यान रखना है सिलाई आपकी बुकरम के नीचे होनी चाहिए। और अब इसको हम ऐसे सीधी साइड से रखेंगे और कपड़े को उल्टी साइड में मोड़ देंगे और इसकी किनारी पे सिलाई लगाएंगे। तो यहाँ पे आपको एकदम फिनिशिंग से सिलाई लगानी है और जैसे आप चाहें वैसे आप इसमें धागे डाल सकते हैं। तो यहाँ पे मैं सिंपल ही धागे डालूंगी। तो एक पैर का मार्जिन छोड़ के मैं इसमें सिलाई लगा रही हूँ। ये देखिए, तो यहाँ पर मैंने दो सिलाई लगा ली है। अब देखिए जो कपड़ा है वो मैंने इस तरीके से नीचे से मोड़ दिया है। तो इस तरह कपड़े को मैंने बुकरम के बराबर मोड़ लिया है। अब इसको हम सीधी साइड से ऐसे रखेंगे और जहाँ पर हमारी बुकरम है वहाँ पर हम इसमें सिलाई लगाएंगे। तो इस साइड में भी मैं इसमें दो सिलाई लगाऊंगी।
ये देखिए, और एक सिलाई हम एक पैर का मार्जिन छोड़ के लगाएंगे। और इसके बाद में मैं इसमें एक बीच में लहरिया सिलाई लगाऊंगी। ये देखिए, तो देखिए फ्रेंड्स, मैंने इसमें इस तरीके से सिंपल ही धागे डाले हैं। आप चाहें तो इसमें कोई भी डिज़ाइन के धागे डाल सकते हैं। मैंने इसलिए सिंपल डाले हैं क्योंकि ये चिपकने वाली बुकरम है तो ये मोहरी ख़राब नहीं होती है। अगर आपकी नॉर्मल बुकरम है तो आपको इसमें धागे ज़्यादा डालने पड़ेंगे। तो मैंने दोनों साइड की मोहरी को तैयार कर लिया है। अब हम इसके आसन को तैयार करेंगे। तो यहाँ पर हम इस कपड़े को ऐसे रखेंगे और इस पर सिलाई लगाएंगे। तो देखिए यहाँ पर मैंने सिलाई लगा ली है। अब हम इसमें दूसरी साइड के आसन को यहाँ पर ऐसे जॉइंट करेंगे। ये देखिए यहाँ पर सिलाई लगाएंगे। तो देखिए यह हमारी दोनों साइड का आसन यहाँ पर जॉइंट हो गया है, आप देख सकते हैं। अब इसी तरीके से हम दूसरी साइड के आसन को भी जॉइंट कर लेंगे। तो ये मैंने दोनों साइड के आसन को जॉइंट कर लिया है। अब जो बैक साइड वाला आसन है उस पर मैं यहाँ पर दो प्लेट बनाऊंगी। ये देखिए यहाँ पर हम दो प्लेट बनाएंगे, जैसे कि हम अपनी नॉर्मल सलवार या प्लाजो में बनाते हैं। ये देखिए, तो बैक साइड में मैंने दो प्लेट बना ली हैं, आप देख सकते हैं। अब इसमें हम अपनी बेल्ट को अटैच करेंगे और जो भी कपड़ा है उसकी हम आगे की तरफ प्लेट बनाएंगे। तो पहले हम बेल्ट को तैयार करेंगे। तो यहाँ पर हम दोनों साइड में सिलाई लगाएंगे और इसका नेफा फोल्ड करेंगे। और यहाँ से हम इसका नेफा मोड़ेंगे इस तरीके से। और ये हमारी बेल्ट तैयार हो गई है, आप देख सकते हो। अब इसके बाद हम इसको अपने प्लाजो पे अटैच करेंगे। तो इसको हम इस तरीके से रखेंगे।
ये इसकी आगे वाली साइड है, हम इसको बैक साइड से अटैच करेंगे। तो देखिए बैक साइड में हमने दो प्लेट बना ली हैं। अब जो भी हमारा एक्स्ट्रा कपड़ा है उसकी हम आगे की तरफ प्लेट बनाएंगे। तो जैसे कि मैंने आपको बताया ये हमारी नैरो प्लाजो सलवार है, तो इसमें आगे की तरफ भी तीन प्लेट ही आएंगी। दो से तीन प्लेट आगे की तरफ आती हैं और दो प्लेट हमने इसमें बैक साइड में बनाई है। इसमें आगे की तरफ ज़्यादा प्लेटें नहीं आती हैं। तो मैं इसमें इसी तरीके से दोनों साइड में तीन तीन प्लेट बना के इस बेल्ट को अटैच कर लूँगी। तो देखिए ये हमारी बेल्ट अटैच हो गई है, आप देख सकते हैं। अब इसके बाद में हम इसमें बैठने वाली सिलाई लगाएंगे। तो इस तरीके से इसको ऐसे रखेंगे और यहाँ पर बेल्ट पे हम चारों तरफ सिलाई घुमा लेंगे। और ये देखिए ये मैंने सिलाई लगा के कंप्लीट कर ली है, आप देख सकते हो। देखिए तीन प्लेट इस साइड में आई हैं और तीन प्लेट इसमें इस साइड में आई हैं। अब इसके बाद हम इसमें लास्ट वाली सिलाई लगाएंगे। तो यहाँ पर आपको जितनी मोहरी रखनी है उतनी आप रख लीजिए और इसमें लास्ट वाली सिलाई लगा लीजिए। तो मैं इसकी मोहरी रखूँगी यहाँ पर छः इंच। तो इस तरह से मैं छः इंच की मोहरी रखूँगी और यहाँ पर मैं निशान लगाऊंगी। देखिए इसमें हम ज़्यादा यहाँ से इस तरीके से तिरछापन नहीं देंगे क्योंकि ये हमारी नैरो प्लाजो है। तो इसमें हम हल्का सा तिरछापन देंगे यहाँ पे और इसकी सिलाई को कंप्लीट कर लेंगे। उसके बाद में मैं आपको ये पूरी सलवार दिखाऊंगी। तो देखिए ये सिलाई लगा के मैंने कंप्लीट कर ली है। अब इसको हम सीधी करेंगे। तो देखिए तैयार होने के बाद में हमारी सलवार कुछ इस तरीके से नज़र आ रही है। आप देख सकते हो कितनी सुंदर लग रही है। आप इसको शॉर्ट कुर्ती के साथ में भी पहन सकते हो और लॉन्ग कुर्ती के साथ में भी पहन सकते हो और इसे आप आसानी से बना सकते हो। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करें, कमेंट्स करें, अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ ज़रूर शेयर करें। आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आपको मेरी हर लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। तो फ्रेंड्स अगर आपको इसमें कोई चीज़ समझ में नहीं आई है तो वो कमेंट्स में ज़रूर पूछें। आज की वीडियो में बस इतना ही, फिर मिलेंगे कोई नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए thank you, bye bye.